हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और आप लोगों की दुआ से मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Matar Paneer ki recipe. तो आप लोगों के साथ मैं share करने जा रही हूँ ये रेसिपी। तो Matar Paneer ki recipe बनाने के लिए, सब्ज़ी बनाने के लिए पहले मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया था। तीन बड़े चम्मच के करीब तेल डाला है मैंने। और यहाँ पे Paneer ले लिया है, ये ढाई सौ ग्राम के करीब Paneer है गाइस हमारा। और इसको मैंने जो है डीप फ्राई कर लिया है Paneer को, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है ये लाइट फ्राई पसंद नहीं करते हैं, तो मैंने यहाँ पे डीप फ्राई करके रख लिया है। अगर आपको लाइट फ्राई पसंद है Paneer तो आप लाइट फ्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे तेल, उसी कढ़ाई में तेल डाल दिया है मैंने दो चम्मच के करीब, और जीरा डाल दिया है। जीरा जैसे हमारा थोड़ा सा लाल हो गया तो यहाँ पे तीन बड़े मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे मैंने, और प्याज को लंबाई आकार में पतला पतला काट लिया है मैंने, और प्याज डाल दिया है इसमें गाइस। और प्याज को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे पहले, हल्का हमारा प्याज जो है गुलाबी हो जाएगा, इसको थोड़ी थोड़ी देर पे चला लेंगे। और यहाँ पे मैंने Adrak Lahsun का पेस्ट ले लिया है। अगर आपके पास पेस्ट हो तो आप पेस्ट डालें, या तो आप Adrak Lahsun को अलग से कूच के भी इसमें डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा एक मिनट तक के लिए हम फ्राई कर लेंगे Adrak Lahsun डालने के बाद। उसके बाद से बारीक टमाटर काट के रख लिया है मैंने यहाँ पे, दो मीडियम साइज़ के। तो ये टमाटर हम डाल देंगे यहाँ पे। अगर आप चाहें तो टमाटर की प्यूरी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं, इसको मैंने काट के डाला है प्याज में। और इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पका लेंगे, जिससे कि टमाटर हमारा जो है, टमाटर और प्याज गल जाएगा अच्छे तरीके से। तो इसको थोड़ी थोड़ी देर पे हम चलाते रहेंगे। और इसमें क्या करेंगे कि नमक डाल देंगे हम। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब नमक डाल दिया है, जिससे कि प्याज और टमाटर अच्छे तरीके से पक जाएंगे हमारा। तो इसको मिक्स कर लेंगे हम नमक को प्याज टमाटर में, और इसको ढक के दो से तीन मिनट तक के लिए पका देंगे हम। तो यहाँ पे हमारा जो है प्याज टमाटर पक गया अच्छे तरीके से, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे हम बाकी के मसाले डाल लेंगे। तो एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे Dhania powder लिया है, आधे चम्मच के करीब Jeera powder ले लिया है, आधे चम्मच के करीब Haldi powder है, और आधे चम्मच के करीब Lal mirch powder है हमारा। तो इन सभी मसालों को एक बार दोबारा से मिक्स कर लेंगे हम।
तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है मैंने। तो इसको थोड़ी थोड़ी देर पे चलाएँगे, दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे मसालों को। मसाला जो है हमारा अच्छे तरीके से पक जाएगा अभी। तो थोड़ा सा मसाला हमारा पक जाएगा तो इसमें मटर ले लिया है मैंने। ये सफल मटर है गाइस हमारा। आप चाहें तो घर की ताज़ी मटर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मटर डाल दिया है मैंने। और मटर के साथ मसालों को एक दो मिनट तक के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे, चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो मटर हमारा मसाले के साथ अभी पक रहा है। तो यहाँ पे मसाले हमारे पक गए हैं गाइस। तो यहाँ पे मैंने मसाले में डाल दिया है Kitchen King masala. अगर आपके पास Kitchen King masala ना हो तो कोई दिक्कत नहीं, अगर हो तो आप इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीब मैंने Kitchen King masala डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर लिया अच्छे तरीके से। अब यहाँ पे ग्रेवी के लिए गाइस हम पानी लगा देंगे सब्जी में। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास के करीब पानी डाला है, क्योंकि ये जो सब्ज़ी मैं बना रही हूँ गाइस ये राइस पे खाने के लिए बना रही हूँ। तो आप अपने अनुसार इसमें पानी ग्रेवी लगा सकते हैं, या तो आप रोटी के साथ खाएं तो जो है हल्का आप इसमें ग्रेवी लगाएं, अगर राइस के साथ खाएं तो थोड़ा सा, मैं मुझे राइस के साथ खाना है तो थोड़ा सा ज़्यादा ग्रेवी रखा है मैंने इसमें। और जो Paneer जो फ्राई करके रखा था मैंने वो इसमें डाल दिया है। तो ये सब्ज़ी हमारी अच्छे तरीके से पक जाएगी अभी थोड़ी देर में। तो इसमें हम Garam masala डाल देंगे लास्ट में, अब Garam masala डाल दें इसमें। तो ये गाइस जो है हमारी सब्ज़ी जो है Matar Paneer की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि राइस के साथ ही आप इसे खाएंगे, रोटी के साथ भी खा सकते हैं, राइस, पूड़ी, पराठे, सभी चीज़ों के साथ ये सब्ज़ी जाएगी। तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है गाइस, एक बार आप इसे ट्राई कीजिएगा सब्ज़ी को। और ऊपर से हम यहाँ पे हरा धनिया काट के डाल देंगे। गैस बंद कर दिया है मैंने, यहाँ पे हरा धनिया डाल दिया है। तो ये सब्ज़ी बन के गाइस तैयार हो गई है मेरी Matar Paneer की। तो ये रेसिपी गाइस अगर आपको मेरी पसंद आती है Matar Paneer ki sabji की, तो प्लीज़ गाइस मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा। मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए bye, have a nice day, thank you.